Hi guys welcome to our YouTube channel the real investment आज हम बात करने वाले हैं info Edge स्टॉक के बारे में, जहां पर स्टॉक के अंदर गिरावट और स्टॉक के अंदर की तेज़ी दोनों के पीछे के क्या कुछ रीजंस है, इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे, ताकि आपको ये पता चले कि info Edge इस स्टॉक के अंदर आपको एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, आपको इसके अंदर अपनी होल्डिंग बनाए रखनी चाहिए या फिर इसके अंदर से सेल आउट कर लेना चाहिए। तो चलिए इस बारे में सारी डिटेल्स बातें यहाँ पर जान लेते हैं। सबसे पहले info Edge स्टॉक का मैं आज का परफॉर्मेंस आपके सामने रखना चाहूँगी, जहां पर आप देख सकते हैं पॉइंट फिफ्टी टू परसेंटेज से स्टॉक यहां पर अप ट्रेंड करते हुए हमें देखने को मिला। स्टॉक के दौरान काफ़ी अप डाउन भरी सिचुएशन दिखी ट्रेडिंग के दौरान हमें, और स्टॉक की क्लोजिंग यहाँ पर लेकिन डाउनवर्ड डायरेक्शन में हमें होते हुए देखने को मिली। इसका मतलब है कल भी स्टॉक की स्टार्टिंग यहाँ पर डाउनवर्ड ट्रेड से ही स्टार्ट होते हुए हमें देखने को मिलेगी। अगर इसका वन मंथ का अगर आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पर लगातार हायर लेवल्स लगाते हुए देखने को मिल रहा है, एक स्टेडी वे में ग्रोथ स्टॉक के अंदर हमें देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर आपको बताना चाहूँगी, अगर इसके पीछे का रीजंस देखा जाए तो यहाँ पर रेवेन्यूज़ और इसकी जो बिलिंग है उसके अंदर डिक्लाइन 14 परसेंटेज का देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, और 4 परसेंटेज की year on year respectively indicating that pre Covid revenue run rates देखने को मिल रहा है, जिसके चलते स्टॉक के अंदर ये सारे मोमेंटम हमें देखने को मिल रहे हैं। The number of paying customers is lagging कम होते हुए देखने को मिल रहा है, और रिकवरी इन प्लेटफॉर्म यूजेस यहाँ पर नोट किए जा रहा है, जिसके चलते रिजल्ट्स यहाँ पर अपडेट नोट होते हुए देखने को मिल रहा है। अब ये भी एक रीजन था जिसके चलते स्टॉक के अंदर ये सारी हमें डिक्रीजिंग वाली बातें देखने को मिल रही थी। अब इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पे फोकस कर लेते हैं, जहां पर आप देख सकते हैं number of mutual funds, mutual funds की होल्डिंग, फॉरेन इन्वेस्टर्स और प्रमोटर्स की होल्डिंग, इस सारी की सारी नेगेटिव बातें स्टॉक के अंदर हमें देखने को मिल रही है। कहीं से भी पॉजिटिव मैनर वाला कोई पॉइंट हमें यहाँ पर मिलते हुए देखने को नहीं मिल रहा है। अगर इसके अंदर से म्यूचुअल फंड्स या फॉरेन इन्वेस्टर्स अगर किन्हीं की पर यहाँ पर होल्डिंग अगर पॉजिटिव होती तो स्टॉक के अंदर अच्छे चांसेस बनने के चांसेस जो है वो ज़्यादा हमें देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर डाउनवर्ड टर्म्स वाले स्टॉक के अंदर मोमेंटम ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर उनकी होल्डिंग ही बता रही है। अब यहाँ पर देखा जाए info Edge के अंदर एक लार्ज मूव रिसेंटली हमें देखने को मिला, जो कि स्टॉक के अंदर जो trading above important moving averages lines होती है उसके अंदर अबव लाइन ये सिचुएशन हमें क्वाइटली देखने को मिली थी अभी के दौरान, और ये एक गुड साइन माना जाता है। लेकिन यहाँ पर जो स्टॉक का माइट है वो कीप राइजिंग भी देखने को मिलेगा, मूव हायर जो कि प्रीवियस क्लोजिंग के ऊपर यहाँ पर ट्रेड करते हुए हमें देखने मिला। अब स्टॉक की अगर हम बात की जाए तो फिलहाल ट्रेडेड वैल्यू 4215 के करीब करीब की स्टॉक की ट्रेडेड वैल्यू यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। और स्टॉक के अंदर आप देख सकते हैं बाय ट्रेड किया जाएगा जब 4180 तक यहाँ पर चांसेस थे स्टॉक के। और इंट्राडे के दौरान अगर देखा जाए तो मोर प्रॉफिटेबल ये स्टॉक ट्रेड करते हुए, क्योंकि इसके अंदर अप डाउन सिचुएशन ज़्यादा है तो इंट्राडे के लिए भी स्टॉक को प्रीफर यहाँ पर किया जाता है।
नेक्स्ट लेवल पर आपको बताना चाहूँगी जो कि इन्वेस्टर्स की होल्डिंग है, जो कि एक्सिस ग्रुप इसके अंदर टॉप होल्डर्स देखने मिलता है, जिनके पास 7.15 परसेंटेज तक की होल्डिंग देखने मिलती है। और नालंदा इंडिया फंड लिमिटेड का यहाँ पर 2.99 परसेंटेज तक की होल्डिंग यहाँ पर हमें देखने मिल रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पर एफडी से ज़्यादा रिटर्न स्टॉक यहाँ पर प्रोवाइड करते हुए देखने मिलता है। डिविडेंड रिटर्न के मामले में हालाँकि स्टॉक थोड़ा सा अनअट्रैक्टिव है, लेकिन स्टॉक के अंदर कोई भी रेड फ्लैग नहीं है, ये एक अच्छी बात स्टॉक के अंदर देखने मिल रही है। तो स्टॉक को थोड़ा सा वक्त ज़रूर लगेगा यहाँ पर रिकवर होने के लिए, लेकिन स्टॉक एक ब्रेकआउट ज़रूर यहाँ पर जल्दी देते हुए आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कैंडलस्टिक पैटर्न उसी लेवल की यहाँ पर बनते हुए हमें देखने को मिल रही है मिल रही है। तो ये सारी बातें थी info Edge इस स्टॉक को लेकर। I hope so ये सारी बातें आप सभी के लिए हेल्पफुल साबित होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, मेरे चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना। So thank you so much.